एक बार की बात है, सुमित नाम का एक लड़का कानपुर शहर में रहता था। उसके माता पिता बचपन में ही गुजर गए थे। तब से वो अपने चाचा चाची के साथ रहता था। उसकी चाची बहुत ही चालाक थी। वो उससे घर के काम कराती थी और अगर वो काम ढंग से नहीं करता था तो वो उसे मारती भी थी। काम वाम ढंग से करता नहीं है, हमारे सिर पर बोझ बनकर बैठा हुआ है। जब सुमित की चाची उससे ऐसा व्यवहार करती थी तो उसे बहुत बुरा लगता था। सुमित को वो घर किसी जेल से कम नहीं लगता था।
माँ, पिताजी, काश आप यहाँ होते तो मेरे साथ ऐसा सलूक ना होता। चाची बहुत बुरी है और मुझे मारती भी है। इससे अच्छा तो मैं इस घर को छोड़कर ही चला जाऊँ।
उनके चाचा चाची का एक बेटा था, जिसका नाम राहुल था। वो भी उन्हीं की तरह चालाक था। उसकी चाची जितना अपने बेटे राहुल से प्यार करती थी, उतना ही सुमित से नफरत। जब वो दोनों स्कूल जाते थे तो उसकी चाची अपने बेटे को अच्छा और ताज़ा खाना देती थी। वहीं सुमित को रात का बचा हुआ बासी खाना। सुमित का भी मन करता था कि वो भी अपने भाई की तरह ताज़ा खाना खाए। मगर सुमित मजबूर था, उसे मजबूरन स्कूल में बासी खाना खाना पड़ता था। सुमित के क्लास के बच्चे अपने दोस्तों के साथ इंटरवल में खाना खाते थे, मगर सुमित का कोई दोस्त नहीं था। कुछ समय बाद उसका एक दोस्त बना। एक दिन इंटरवल में बैठकर वो दोनों खाना खाते हैं। तभी सुमित का दोस्त सुमित से पूछता है।
सुमित, आज खाने में क्या लाया है? रात की बची हुई सब्ज़ी और रोटी लाया हूँ। क्या तू बासा खाना खाता है? तू रोज ऐसे ही बासा खाना खाता रहेगा तो तू बीमार पड़ जाएगा दोस्त। जब मेरी चाची मेरे भाई के लिए खाना डालती है तो मेरा भी मन करता है कि मैं ताज़ा खाना खाऊं, मगर क्या करूँ, मजबूर हूँ। वो कहती है कि अगर तुझे खाना खाना है तो खा, नहीं तो मेरे घर से दफ़ा हो जा। सुमित, तेरी चाची कितनी बुरी है, कोई किसी के साथ ऐसा व्यवहार कैसे कर सकता है? मगर भाई तू चिंता मत कर, मैं अपनी मम्मी से कहूँगा कि एक और टिफिन बाँध दिया करे। भाई तू कितना अच्छा है, मैं खुश नसीब हूँ कि तू मेरा दोस्त है। चल अब ऐसी बातें करता रहेगा या कुछ खाएगा भी? अपना टिफिन छोड़ और मेरे टिफिन से ही खाना खा ले।
सुमित का दोस्त बहुत ही अच्छा था। ये बात जानने के बाद वो सुमित के लिए रोज स्कूल में टिफिन लाने लगा। सुमित भी अपने दोस्त को हर बात बताता था। सुमित को दशहरा देखना बहुत पसंद था। सुमित के चाचा चाची अपने बेटे के साथ दशहरा देखने चले जाते थे और सुमित को घर पर ही छोड़ देते थे। जब सुमित बाकी बच्चों को दशहरे में जाते हुए देखता था तो उसको बहुत बुरा लगता था। सुमित अपने मन में सोचते हुए,
पता नहीं कब मैं भी बाकी बच्चों की तरह दशहरा देखने जाऊँगा।
एक दिन सुमित की चाची ने उसे खाने का सामान लेने भेजा क्योंकि उसकी चाची की सहेलियाँ घर पर आने वाली थीं। सुमित बाज़ार से जाकर खाने का सामान ले आता है और किचन में रख देता है, मगर राहुल जानबूझकर सारा सामान छुपा देता है।
सुमित, जो मैंने तुझे खाने का सामान लाने भेजा था, वो कहाँ है?
चाची, मैंने किचन में ही सब सामान रखा था, पता नहीं अब वो कहाँ चला गया।
कहाँ चला गया? कहाँ चला गया से क्या मतलब है? क्या खाने का सामान यहाँ से अपने आप गायब हो गया? राहुल ये सब देख लेता है। वो उल्टा अपनी माँ को उसके खिलाफ भड़का देता है।
मम्मी, मुझे तो लगता है ये सब इसी ने खाया होगा। नहीं नहीं चाची, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, मैं सच बोल रहा हूँ, मैंने सब सामान अपने हाथों से ही किचन में रखा था।
सुमित ने अपनी चाची को बहुत समझाया, पर उसकी चाची उसकी एक नहीं सुनती। इतनी छोटी सी बात के लिए वो उसे लकड़ी की छड़ी से बहुत मारती है।
मत मारो चाची, मुझे मत मारो, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया।
सुमित अपनी चाची के सामने बहुत रोया और गिड़गिड़ाया, मगर उसकी चाची उस पर जरा सा भी तरस नहीं खाती। वो उसे इतना मारती है कि सुमित के हाथों पैरों से खून निकलने लगता है। कुछ देर बाद सुमित अपने माता पिता की तस्वीर देखकर कहते हुए,
अब बहुत हो चुका, मैं ये सब झेल नहीं सकता, अब मैं इस घर में एक पल भी नहीं रुकूँगा।
सुमित अपने स्कूल बैग में अपने कुछ कपड़े और अपने माता पिता की तस्वीर रख लेता है और रात होते ही चुपके से घर से निकल जाता है। सुमित के घर से कुछ ही दूरी पर सुमित के दोस्त का घर था। उस दिन उसके दोस्त को नींद नहीं आ रही थी तो वो अपने कमरे की खिड़की से तारों को निहार रहा था कि तभी उसे सुमित दिखता है। सुमित को देखकर वो उसके पास दौड़ा दौड़ा जाता है।
अरे सुमित, तू इतनी रात को स्कूल बैग लिए कहाँ जा रहा है? भाई, मैं घर छोड़कर जा रहा हूँ। मेरी चाची मुझसे जानवरों से भी बदतर व्यवहार करती है। अब मेरे से उस घर में नहीं रहा जाता, इसलिए मैं हमेशा के लिए वो घर छोड़कर जा रहा हूँ। नहीं नहीं भाई, तू ऐसा कुछ नहीं करेगा, चल मेरे साथ मेरे घर चल। नहीं भाई, अगर मैं तेरे साथ घर आया तो मेरे चाचा चाची मुझे ढूंढते हुए तेरे घर आ जाएँगे और फिर मुझे उस घर में ही रहना होगा। मगर भाई तू जाएगा कहाँ? इस शहर से बहुत दूर, जहाँ मेरे चाचा चाची मुझे ढूंढ ना पाए।
सुमित का दोस्त सुमित को कुछ पैसे देता है।
ले सुमित, ये पैसे तेरे काम आएँगे।
इतना कहते ही सुमित का दोस्त उसके गले लग जाता है। फिर सुमित वहाँ से चला जाता है और चलते चलते स्टेशन पहुँच जाता है। स्टेशन पर जो उसे पहली ट्रेन दिखी वो उसमें बैठ जाता है। वो ट्रेन लखनऊ जा रही थी। सुबह तक ट्रेन लखनऊ पहुँच जाती है। सुमित ट्रेन से उतर जाता है। सुमित को बहुत जोरों की भूख लग रही थी। जेब में सिर्फ़ पचास रुपए बचे हुए थे, जो कि उसके दोस्त ने ही उसे दिए थे। स्टेशन पर एक पाव भाजी वाले का स्टॉल था। सुमित उस स्टॉल के पास जाता है।
भैया, एक प्लेट कितने की है?
पच्चीस की है बेटा।
ठीक है, आप एक प्लेट लगा दीजिए।
सुमित पाव भाजी खाने लगता है। पास ही में एक छोटी बच्ची बैठी हुई सुमित को देख रही होती है। सुमित को थोड़ा अजीब लगता है, इसलिए वो उस बच्ची से पूछता है।
तुम्हारा नाम क्या है और तुम्हारे मम्मी पापा कहाँ हैं?
भैया, मेरा नाम किसी ने रखा ही नहीं। मेरे मम्मी पापा मुझको स्टेशन पर छोड़कर चले गए थे, तब से मैं यहीं रहती हूँ। सुमित ये सुनकर अपने मन में सोचता है।
मैं इस बच्ची को ऐसे यहाँ नहीं छोड़ सकता। मैं भी तो इसी की तरह अनाथ हूँ। अब से ये मेरी छोटी बहन है।
सुमित उस बच्ची के लिए अपने बचे हुए पैसों की एक और पाव भाजी लेता है और उस बच्ची को दे देता है। वो बच्ची पाव भाजी खा लेती है। तभी सुमित बच्ची को कहता है,
आज से तुम्हारा नाम अवनी है। अब से तुम मेरे साथ रहोगी और मैं तुम्हारा ख्याल रखूँगा।
सुमित अवनी को लेकर स्टेशन से बाहर आ जाता है। अब वो काम ढूँढने लगता है। वो बहुत दुकानों पर जाता है पर उसे कोई काम पर नहीं रखता। तभी उसे एक ढाबा दिखता है। वो उस ढाबे पर जाता है।
साहब, मुझे काम पर रख लो, मैं सब काम कर लूँगा।
वो ढाबे वाला सुमित को काम पर रख लेता है और वो उसे रहने के लिए एक कमरा भी दे देता है। सुमित रोज ढाबे पर काम करने लगा। सुमित अपना काम अच्छे से कर रहा था। ढाबे वाला उससे खुश होकर कभी कभी उसे ज़्यादा पैसे दे दिया करता था। एक दिन सुमित अपने मन में सोचते हुए,
मैं अपनी बहन को खूब पढ़ाऊँगा, इसके लिए सबसे पहले मुझे उसका किसी स्कूल में एडमिशन करवाना होगा।
सुमित को भी पढ़ना अच्छा लगता था, मगर वो अपनी बहन का जीवन अच्छा करने के लिए नहीं पढ़ता और ढाबे वाले की मदद से अपनी बहन का एक सरकारी स्कूल में एडमिशन करवा देता है। वो अपनी बहन के लिए दिन रात एक करके काम कर रहा था और उसकी पढ़ाई के लिए पैसे जोड़ रहा था। उसकी बहन भी हर साल अच्छे नंबरों से पास होती। उनके शहर में दशहरे में बहुत बड़ा मेला लगता था और वहाँ के नाटक को देखने दूर दूर से लोग आया करते थे। सुमित भी अपनी छोटी बहन के साथ वहाँ दशहरा देखने जाता था। देखते ही देखते कई साल बीत जाते हैं। उसकी छोटी बहन अवनी अब बड़ी हो जाती है। दशहरे के दिन सुमित और उसकी बहन हर बार की तरह दशहरा देखने वहाँ जाते हैं। सुमित का बचपन का दोस्त भी वहाँ दशहरा देखने आया हुआ था। वो सुमित को देख लेता है और उसे देखते ही पहचान जाता है।
अरे सुमित, तू यहाँ? मैंने तुझे कितना ढूंढा, मगर तू आज इतने सालों बाद मुझे यहाँ मिला।
सुमित अपने दोस्त को देखकर बहुत खुश हो जाता है। वो अपने दोस्त को सारी बातें बताता है कि उसके साथ क्या क्या हुआ और कैसे उसे उसकी छोटी बहन अवनी मिली।
भाई, तुझे पता है ना, तेरे जाने के बाद तेरे चाचा चाची ने बहुत कर्जा लिया था। कर्जा चुकाने के लिए उनके पास पैसे नहीं थे, इसलिए उनका घर सील कर दिया। अब वह सड़क पर आ गए हैं। भगवान ने उनके बुरे कर्मों का फल उन्हें दिया है।
सुमित के दोस्त ने लखनऊ में ही अपनी खुद की कंपनी खोल ली थी। सुमित का दोस्त सुमित को अपनी कंपनी में काम दिला देता है। फिर सुमित अपनी बहन को अच्छे कॉलेज में एडमिशन दिलवाकर आगे की पढ़ाई पूरी करवाता है। उसकी बहन की पढ़ाई पूरी होते ही सरकारी नौकरी लग जाती है। अब सुमित और अवनी का जीवन बहुत अच्छा बन गया था। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि अगर कोई किसी के साथ बुरा करता है तो उसके साथ भी एक ना एक दिन बुरा ही होता है।